कहत कबीर का एक पद्म अब दो ऐसा ग्यान विचार भेरे चड़ें तेद्धर डूवें निराधार भे पार आउगट चले सो नगरी पहुँचे बाट चले सो लूटे एक जीवडी सब लप्टाने के बाद है के छुटे मंदिर पैस चहोंदिस भीगए बाहर रहे ते सूखा सरिमारे ते सदा सुखारे अनमारे ते दूखा बिन नैनन के सब जग देख है लोचन रहते अंधा कहें कविर कच समझ परी है यह जग देखा धन्दा अबधू ऐसा ज्ञान विचार आठ पंक्तियों का एपद साहिप की तो एक एक बाणी अधभुत अधभुत है अबधू ऐसा ज्ञान विचार अबधू का आर्थ होता है जिसने अपने आप को पूरा शुद्ध कर लिया निर्मल कर लिया वो अबधू है काते आए अबधू ऐसे ज्ञान का विचार करो भेरे चड़े ते अधर डूबे भेरे नाम भेरे बेडा भेरे अपबरंस में अपबरंस की एक बिश्त्रित भासा संस्कृत से अब भरंसोगर की कितनी भासाएं बनी है और संस्कृत कभी भी जन भासा नहीं रहे पंडितों की भासा रहे दक्षणी भारत में कोई कोई गाउं है जिसमें कुछ घर या कोई एक दो घर है जिसमें संस्कृत बोलते हैं कोई आवे तो संस्कृत बोलते आवे तब वयादर करते हैं इस्त्रियां भी संस्कृत बोलते हैं कहीं कोई है सदा ही संस्कृत भासा कुछ लोगों की थी अब बरंस ही जन भासा होती टुटी हुई भासा हिंदी ही है हिंदी छेटर के लोगों की हिंदी भासा कितने लोग बोलते हैं बहुत कम लोग बाकि अप भरंस में हिंदी बोलते हैं अब दो ऐसा ग्यान भिचार भेरे चड़े ते अद्धर डूबे भेरे बेड़े बेड़ा पर नावका पर जहाज पर जो चड़ के चलता है अद्धर डूबे बीच ही में उटूब जाता है निराधार भे पार जो निराधार जाता है वो पार हो जाता है नदी पर जाना है तो नदी के पानी पर चलते हुए चले जाओ तो पार हो गए और नावकम बैटोगे तो डूब जाओ गए ये बाद सुनकर के भी लगेगी क्या बकवास है लेकिन जिसके लिए साइब कहते हैं वो सच है बेडा जहाज आधार मोटी और जहीनी माया का हमने माना है और जो मोटी जहीनी माया के नावका पर बैट के चलना चाहता हो बीच में डूपता है सांसारी प्राणी पदार्थों को पकड़ करके जो बेणा पार चाहता वो डूपता है जितना हमारा मोग संसार में होगा उतनी हमें जुभन होगी ये वैज्ञानिक तत्य है हम संसार में मोह करके आसक्त होकर अपना बेणा पार करना चाहते हैं पक्का समझलो जो देखते हो अद्रिस्य होगा जो सुनते हो भूल जाएगा जो सुंगते हो खो जाएगा जो छूते हो नहीं रह जाएगा जिसका स्वाद लेते हो नहीं रहेगा इसी जीवन में बहुत खो गया है अनेकों का हमने प्यार किया और खो गए कितने लालों को पाले पर सूना ही आचल है जग को समेट कर रख ले इतना किसमे संबल है कितने लालों को पाले लेकिन गोद सूनी ही रहते हैं बच्चों को पालते हैं प्यार करते हैं वही बच्चे बड़े हो करके बिरूदी हो जाते हैं नहीं बिरोधी होते हैं आपने बाल बच्चों में उलज जाते हैं आपका क्या करेंगे? कौन बेड़ा आपका पार करेंगे? ये व्योहार है गुरुवा संगात है व्योहार कर दो मन कहीं बांधो ना कहीं बाद होगे जवरदस्त आधार मानोगे वहीं से धक्का लगे गए पक्का समझ ला दसरत ने कई-कई में अतिमोह किया था वहीं से उनको प्राण पीड़ा हुई थी सिर्राम में भी उन्होंने अतिमोह किया नहीं तो भरत को बुला लेना चाहिए ये कोई बात भी है छोटा सा कार्जक्रम होता है तो परिवार के सभी लोग उपस्थित किये जाते है राज गद्धी दी जा रही है इतना बड़ा काम सप्ता परिवर्तन और भरत जैसे पुत्र को बताया नहीं जा रहा है बुलाया नहीं जा रहा है दसरत की भहेंकर भूल मोह, मोह को हो, मोह मोह ही सबसे बड़ी भूल है आपनों की सामने समय समय से मैंने कहा है बहुत लोग जानते नहीं बालमीक रामयान की अंसार दसरत की शादी पंजाब में हुई थी कई-कई से, कई-कई देश व्यास नदी का छेतर है पंजाब का आप जानते हैं कि उदर के लोग गोरे लंबे होते हैं सुन्दर होते हैं इस्थियान सुन्दरी होती है भारत के रजवारे प्राया पंजाब से लड़कियां लेते थे कई-कई नरेश ने दसरत से पृतिग्यां कराई थी उत्पन बच्चा जुद्ध्या की गद्धी पर बैठेगा ये आप हा रहें तो मैं साधी करो उन्होंने हारा और उसी भैसे मोहता राम में उसी भैसे वै जब भरत गए ननिहाल तो तुरंट उन्होंने राजगद्धी राम को देने की सोची कई कई को भी नहीं बता रहे थे रात में जब गए तब तक बात संगीन हो गई थी कई कई का मन शुद्ध था लेकिन मंथरा ने जब ज़्यादा समझाया तब बुद्धी उलट गई जब मंथरा ने कहा था कि तुम दसरत को गोद में रख करके प्यार करती हो साप पालती हो भैंकर है वै तुम जानती हो राम का राज्य होने वाला है कई कई नहीं कहा बड़ी खुशी राम का राज्य होता है एक आभूशन तुरंद उतार के दिया और जल गई मंथरा जब उसमझाई राम का राज्य होगा फिर उनके बच्चों का होगा वही क्रम चलेगा भरत बेकार हो जाए राम भरत को जेल में डाल देंगे या खतम करवा देंगे सत्य खतम हो जाएगे राज-काज्य में जैसा होता वैसे वैसे उसमझाई कई-कई के मन बदल गया ब्याकुल हो गई अब क्या करो तब मंतरा समझे अब दाओं लग गया तो उसने सुझाओ दिया तो मन का मोह ऐसा जटिल होता है कि आदमी को भटका देता है दसरत पीडित हुई मन के मोह से कई-कई पीडित हुई मन के मोह से सिर्राम और सीता भी पीडित हुई मन के मोह से जब सुझ मिर्ग पर मोहे रावन पीडित हुआ सीता के मोह से जो हमारे ग्रंथ हैं पुराने उन ग्रंथों के जितने पात्र हैं उनकी भूलों से और उनके ग्यान से दोनों से निर्देश मिलते हैं राम का यह अनासक्त भाव कि जब उन्होंने सुना कि मेरा चोदा वरस का वनबास हुआ तो बालमीक रामयन में लिखा है कि राम को शोक नहीं हुआ और तुरन तैयार हो गए यह कितना प्रणापर्द है लेकिन म्रिग में मोह गए यह भी प्रणापर्द है कैसा हम न मोह है हम अपने पूर्वजों से पूर्वगरंतों से हर प्रकार से लाव ले सकते हैं सकारात्मक गुद्ध होनी चाहिए भेरे चड़े ते अद्धर डूवे अद्धर कहते हैं बीच में गहरे में जो नावका पर बैट के चलता हो बीच में डूप जाता है लोक में नावका में चड़ करके लोक पार होते हैं डूप जाना अपवाद होता है कहीं भवर में फस गए हवा आ गई, कुछ कान हो गया वो अलग भी से नदियों में समुद्रों में लोग नावका जहाद से ही पार होते हैं साहिब कहते हैं नावका में बैटोगे तो अद्धत डूपोगे, बीचे हम डूपोगे यहां नावका का लाक्षनी करता है प्राणी पदार्थों में आधार पकड़ोगे मोह का तो डूपोगे ब्यवार में तो आधार पकड़ना पड़ता है लेना पड़ता है देना पड़ता है और आधार देना पड़ता है आधार लेना पड़ता है सुभाव कम मिलता है तो भी लेना देना पड़ता है रुचिया नहीं मिलती है संसकार नहीं मिलते है तो भी लेना देना पड़ता है विवेकवान चाहे गरस्ती में हो चाहे विरक्ती में हो परिवार हो या समाज हो जो समझदार होते हैं वो केवल सुभाव रुच को ले करके संगत बैठाने के चेश्टा नहीं करते हैं हमारा सुभाव, दूसरे की सुभाव, हमारी रूच, दूसरे की रूच, एक हो, तब संगती बैठाएंगे, तब व्यवहार करेंगे, यह कैसे हो सकता है? सबका संसकार एक कैसे होगा? सबका विचार एक कैसे होगा? एक सिद्धांत में रहने वालों के भी सब के संसकार अलग-अलग होती बुद्धी अलग-अलग होती सानगती अलग होती समझदार उसमें संगत बैठाते कैसे हम निप्टे तेल बत्ती आग ये तीनो बिरूधी बत्ती रूई की तेल आप जानते आग जानते ये तीनों परस्पर बिरूधी हैं लेकिन तीनों मिल करके प्रकास देते हैं बिरूधी गुण सुभाव धरम वाले भी एक जगा रहा कर प्रेम से निपट करके अच्छे कार्ज का संपादन करते तो परिवार हो या समाज हो जितने लोग साथ में होगे सबके सुभाव संसकार गुण करम एक नहीं होगे लेकिन अकर सबकी समर्पड बुद्धी है आदर बुद्धी है और समझते एक साथ रह करके ही कल्यान है तो वे चलेंगे और रहेंगे एक साथ ये करना पड़ता है यहां अर्था है जो मोह किया जाता है मोह फासी वो आदमी डूबेगा बीच में डूबने मतलब क्या है? बेचेन होना? विस्राम न पाना? शान्त न मिलना? भेरे चड़े ते अधर डूबे नावका पर चड़कर पार जाना चाहेंगे वो बीच में डूबेंगे किसी प्राणी पदार्थ में ममता करके बेड़ा पार चाहेंगे तो डूबेंगे बेड़ा पार होना क्या है? विस्राम संसार सागर से पार होना क्या है? यह जो बाहर का संसार है यह तो ऐसे रहता है इसमें पार होकर के कहां जाओगे? जहाँ जाओ कि जमीन रहेगी आकास रहेगा पानी हवा, मकानात, सडकें, भाग, जंगल, नगर, गाओं, आदमी, जानवर इस संसार को छोड़ करके जाने कोई गुंजाइस नहीं संसार सागर से तरना है मोह से तरना मोह से तरना ही शोक से तरना का मोह, का शोक है, एक अत्तम अनुपश्यत इस शुक्र जजरुवेद का आधा मंत्र है का मोह, का शोक है, एक अत्तम अनुपश्यत एक अत्तम का जो अनुपश्यत बराबर देखता है अनुपश्यत का मतलब बराबर देखना, अनुनाम पीछे पीछे कार्थ यहां है बराबर बारम बार एकत्तम अनुपश्यत जो बराबर एकत्त देखता है जो मैं हूँ यही दूसरा है वो छीना चप्टी नहीं करता है उसको शोक कहां और मोह कहां मोह फासी है मोह भाव सागर है और इस मोह के नावका पर बैट करके जो पार जाना चाहेगा वो अधर डूबेगा बीच में डूबेगा डूबना क्या है और पार जाना क्या है दुखी न होना पार जाना है दुख में डूबे राना डूब जाना है संसार सागर से पार हो गए इसका मतलब अब दुखी नहीं होते हैं दुखी होते हैं तो डूब रहे हैं लोग कहते हैं साहब कैसे न दुखी हो लड़का कहा नहीं मानता है कैसे न दुखी हो पतनी विरूदी है कैसे न दुखी हो घाटा हो गया है ठीक है भहिया दुखी हो कौन आपको सुखी करेगा घाटा होगा मुनाफ़ा होगा कोई बिरुदी होगा कोई बात नहीं मानेगा कोई बात मानेगा कोई प्रेम करेगा प्रेम करेगा वहाँ कम बंदन है सबसे जटलता तो आई है अनकूल पत नी अनकूल पत पा जाएं लोग हुसे हवास खो देते हैं मालम होता ऐसे रोज रहेगा अनकूल बाल बच्चे पा जाएं घोर हंकार कब तक हो चलेगा अनकूल प्रत्कूल दोनों फांसी है अगर हमने मोह और बैर किया तो मोह बैर से अपने को बचा लिया तो कुछ नहीं है कुल अपने में है दुखी नहीं होना भावसागर से पार होना है दुखी होना भावसागर में डूबना है दुख बंदन है सरवं परवशं दुखं सरवं आत्मशं सुखं यह मन उस्मृत में है अस्मृतियों में सब खराब ही नहीं है यह भी ध्यान देना चाहिए आलोचक आलोचना करते है आलोचना उस अंस का है कभी सही निवे आलोचना की सुमिर्द आई गुडण कूची ना पापपुन को मारक की ना भल सुमिर्द जहनायो होर मैयाराम धोखी कियो विश्वास होर मैयाराम हेर मैया राम, तुमने अस्मृतियों में अच्छा जहना अपने को खोया, अस्मृतियों में, अस्मृत गरंतों में, बड़ा बड़ा प्रपंच है, जाद्मात की उची नीची भावना बहुत गरहित गंदी है, करमकान में बड़ा उर्पटांग है, जीव हिंसा ही धरम कहड सब है, और अच्छी बाते भी अच्छी बहुत बहुत हैं, इसलिए सदेव नीरचीर विवेक की बनो, किसी की समूल निंदा न करो, और किसी को बिना समझे भूजे सब मानिक चक्कर में न पढ़ो, नीरचीर विवेक जो सायव ने कहा है, सादू ऐसा चाहिए, जैसा सूप सुभाए, सार सार को गहर आए, थोथा दे उड़ाए, यही रास्ता उचित है, भेरे चड़े ते अधर डूबे, नावका परवैट करके चलेगा वो बीच में डूबेगा, संसार में कहीं भी ममता बनाएगा, वो दुख पाएगा, ममता से हट करके केवल करतब भी करेगा, वो दुख से मुक्त रहेगा, यह अटल नया है, सब के लिए, भेरे चड़े ते अधर टूबे, निराधार भे पार, जो निराधार होगा, वो पार होगा, निराधार का मतलब आधार न लेना, सभी शब्द कार्त सापेक्ष होता है, निर्पेक्ष नहीं होता है, यह पूर नहीं कि पतनी सिन्द बोलना, और कहें कि देखो तुमारा बनाय मैं नहीं खाऊंगा, निराधार राऊंगा, आपने बनाऊंगा, और पतनी कहें ठीक है, तुम कमाते हो, मैं कमा के लाऊंगी तब पकाऊंगे, तुमारी कमाई नहीं पकाऊंगे, यह निराधार होना नहीं पति बाहर कमाता है, पतिनी भीतर कमाती, दोनों कमाते हैं तो सहाजोग लेना देना पड़ता है यहां निराधार कारता है, मन में मोह न बांधना बड़ा जटिल है, तर न आधार ले बिना चल नहीं सकता अब आधार लेने में जो मोह कर लेते हैं उसी में डूपते हैं बड़ी सावधानी से बरतना होगा आधार लेना देना पड़ेगा और मोह से अपने आपको पूरा बचाय रखना पड़ेगा देह सबसे निकट है और देह का वहार किसको नहीं लेना पड़ता है और देह के हंकार और मोह को छोड़ना पड़ेगा देह से साधना करना है मोह नहीं करना मोह करोगे फसोगे भेरे चड़े ते अधर डूबे निराधार भे पार बेड़ा पर, जहाज पर, नावका पर जो चड़ करके तरना चाहेगा वो डूबेगा बीच में और जो निराधार जाएगा वो पार हो जाएगा अर्थ हुआ है इस संसार के प्राणी पदा अर्थों में जो ममता मोह करके दुखहीन होना चाहेगा वो जीवन भर दुखी रहेगा और जो निराधार रहेगा कहीं ममता नहीं बनाएगा कहीं मोह नहीं बनाएगा केवल करतब भी करेगा अनासक्त हो करके रहेगा वो पार जाएगा पार होना बिस्राम पाना दुखी नो होना मर जाने के बाद पार होंगे इसी बात नहीं आज ही पार होना है जो दुखी नहीं होता वो पार हो गया जिसके मन में शोक नहीं, मोह नहीं, पीडा नहीं, वेदना नहीं, उदवेग नहीं विस्राम, विस्राम, वो पार हो गया कृतार्थ है, मुक्त है अभी निर्वान में है, कैवल्ले में है ब्राम्मी इस्थित में है, पारक इस्थित में है, सुरूप इस्थित में है, हक बीनी में है, तो भासा है, बात एक है, अधर डूबे, भेरे चड़े ते अधर डूबे निराधार भे पार, आउघट चले, सो नगरी पहुँचे, बात चले, सो लूटे, एक जेवरी सब लप्टाने के बाधे के छूटे, साहिब कहते हैं, आउघट चले, सो नगरी पहुँचे, आउघट का मतलब है बेरास्ता, जो बेरास्ता चलेगा, आउघट, बलकि आउघट का आरता है, खराब रास्ता, कठन रास्ता जो चलेगा, कराब लगता है, कराब है नहीं, आउघट, कठन, दुरूः दूर्गम रास्ता जो चलेगा, वो नगरी पहुँचेगा, बात चले, सो लूटे, ऑउघट में रास्ते में चलेगा, वो लूट जाएगा, अवगट है जिस पर आज तक चले नहीं घाट नाम रास्ता घाट नाम नदी का वहत्त जहां से लोग उतरते हैं अवगट कार्त जहां उतरते नहीं है और घाट कार्त है सुन्दरपत अवगट कार्त है जो सुन्दरपत नहीं हो हमारा जो सुपरचित पत है वो विशेवासना का है विशेवासना छोड़ करके निर्विशे होना यह अपरचित पत है अवगट है स्वादिली वस्तु खूब जम के खाना यह सुपरचित पत है स्वाद की आसकती छोड़ करके रहना अपरचित पत है मात्मा गान्दी भोजन करते थे सब के साथ पंक्तिम बैठते थे तो हरी हरी चटनी उनके लिए एक कटूरी में लाकर के बंडारी रख देता थे उनके पास एक सजजन बैठते थे एक दिन देखे दो दिन देखे तीन देखे उनका मलल चाया कहा बापुजी ये चटनी थोड़ सा मुझे भी दे दीजी तो उन्होंने उगली से निकाल करके दिया मुह में जैसे रखे तो ओ करने लगे भगे कुल्ला की सबहां से ओ नीम की पत्ते की चटनी थे गान्दी जी भी वीचित्र थे तो वो समझते हों कि कोई बहुत बढ़िये चटनी होगी अगुण में बढ़ियां है वो किसी कान बसलिते रहे होगे तो विशेवासना का पत्त सुपर्चित है सुखाट है बड़ा अच्छा लगता है और जो विशेवासनाओं का त्याग करके रहना है ये कोगाट है अपरचित है अगतम दिशा है तथा अगत बुद्ध की भाष्णा में अगत दिशा है आज तक उस दिशा में गए नहीं निर्वान दिशा अगत है तथा अगत बुद्ध ने कहा है कि परसिक्षित खच्चर सुखद होता है परसिक्षित घोड़ा सुखद होता है जो दमित हाथी है सुखद होता है लेकिन दमित आत्मा सबसे सुखद होता है जिसने अपने को दमित कर लिया अपने को परसिक्षित कर लिया अपने को समाल लिया वो सबसे सुखद है क्यों? क्योंकि एते ही आने ही जो ये सब यान है हाथी घोड़े खचर अगतम दिशा जो अगत दिशा निर्वान है उसमें नहीं जाये जा सकता है अगत दिशा निर्वान में तो आत्म दमित व्यक्त जा सकता है जो अपने को बस में कर लिया है वो निर्वान दिशा में जाएगा बढ़ियां घोडे परवैट करके निर्वान के नगरिम थोड़े पहुँचोगे बढ़ियां हाथी परवैट करके हवाई जाज राकेट परवैट करके कोई निर्वान में मोक्षधाम में नहीं पहुँच सकता है वो तो जो आपने को दमित कर लेगा तब उसमें पहुँचेगा आउघट चले सो नगरी पहुँचे जो आउघट में चलेगा वो नगरी पहुँचेगा और बाट चले सो लूटे जो बाट में चलेगा रास्ते में चलेगा वो लुट जाएगा आज तक जो आपका सुपर्चित पत्रहा है उसमें फिर चलोगे तो लूटे जाओगे विशेबास्टना बहुत प्यारी है लेकिन उसी में लुटाते आये हो आज भी लुटोगे कठूक निशद में नचकेता को समझाते हुए यमाचार्ज ने कहा है स्रे मार्ग प्रे मार्ग दो मार्ग विशेबास्टना का त्याग अंतर मुक्ता स्रे मार्ग है और बहर मुक्ता प्रे मार्ग है इंद्रियों के जरोखों से बाहर निकल करके बहना ये प्रे मार्ग है और इंद्रियों को समेट करके अंतर मुक्ता स्रे मार्ग है अंतर मुखोना बड़ा कठिन लगता है बोलना अच्छा लगता है मौन होना अच्छा नहीं लगता है देखना अच्छा लगता है आंके बंद कर लेना अच्छा नहीं लगता है स्वाद लेना अच्छा लगता है स्वाथ छोड़ देना अच्छा नहीं लगता है अनादिकाल से गंदी आदत विशेवास्णाओं की और यही बाट है यही आपका रास्ता है और इसमें सदा लुटाते आये हो अपने को आज चलोगे आज भी लुटाओगे लेकिन आउघट चलोगे तो नगरी में पहुंच जाओगे आज कल जो रास्ता सुपरचित आज तक नहीं रहा अपरचित रहा गुरू वो रास्ता बताते हैं उन पर विश्वास करो वो यह आपके कल्यान के लिए बताते हैं अध्यापक जब पढ़ाता है बच्चों को उसके कल्यान के लिए छोटे बच्चे नहीं समझ पाते हैं छोटपर में मैं भी पढ़ा हूँ नहीं समझ पाता था अनेक बहाना बनाता था जब एक मौर भी पढ़ाने आते रात में तो मैं कभी कहता नाक में दर्द है अब कोई क्या जाने है तुरन पिता जी कहते चाओ जाओ सोजाओ कभी कहूं पेट में दर्द है तो कहें चलो टटी हो ले अब टटी हो तो हो तो दर्द खतम हो कि नहीं तो कहें नहीं खतम हो अच्छे जाओ सोजाओ बहुत बहाना बनाता था बच्पन में लेकिन थोड़ा बड़ा हुआ तो पुस्तक छोड़ा नहीं और आज तक स्वाध्याय का ही परणाम है कि मेरे विशे में अपर्चित लोग पूछते हैं आप किस विश्विध्य आलिम पड़ें मैं कहता हूँ भाई कक्छा एक महिने कुछ महिने पड़ा हूँ और कक्छा दो में कुछ महिने बस तो कहते हैं जूट क्यों बोला जाए बिनमरता के लिए वो समझते हैं बिनमरता के लिए जूट बोलते हैं और मैं सच कहता हूँ काल मार्क्स ने कहा है कि दस वरस जो इनिविशिटी नहीं दे सकती है एक वरस का स्वाध्याय दे सकता है तो जब बच्पना गया समझ पाया स्वाध्याय में लग गया आज तक चलता है थोड़ा गहुत तो जो सुपरचित रास्ता नहीं है अपरचित रास्ता है सुपरचित नहीं है चलना कठिन लगता है लेकिन कल्याणकारी रास्ता अपरचित होता है क्योंकि कल्याण के पत्पर आज तक चले नहीं अकल्याण हमने किया पराँच खान बित्रनत स्वयम्भू तस्मात पराँग पश्चत नांतरातमन कस्चित दीरह प्रतग्यात मानमे एक्छ तावर्ति चक्चुव मृतत मिच्चन प्रकृत ने इंद्रियों को फोड़ फोड़ कर बाहर निकाला है इसलिए तस्मात परांग पश्यत इसलिए हम बाहर देखते हैं नांतरात्मन अंतरात्मा को नहीं देखते हैं अपनी दरब नहीं लोड़ते हैं कस्चित धीरह कोई धीरवान पुरुस पर्त्यक आत्मन आच्छत पर्त्यक भीतर आत्मन आत्मा को आच्छत देखता है समझता है आवरत्य चक्छु अमर्तत मिच्छन आवरत्य चक्छु इंद्रियों को समेट कर अमर्तत मिच्छन अमर्ता की इच्छा लेकर आनंद की इच्छा लेकर सुक्षांद की इच्छा लेकर परकृत्य नहीं इंद्रियों को फोड़ कर बाहर निकाला है इसलिए आत्मी बहर मुख है कोई भी विवेकवान पुरस आत्म शांत की इच्छा ले करके अपनी इंद्री मन को समेट कर अंतर को देखता है अपने में लौटता है देखने मतलब है अपने में सिमिट आना और घट चले सु नगरी पहुंचे जो अपरचित रास्ते में चलेगा भीहड रास्ते में चलेगा आज तक जिस ढर्रे में आप चले हैं उसी में चलते रहे तो अपने को गमाओगे अब उसके उल्टा चलो स्वाद में आ सकत थे अब स्वाद को जीतो रूप में आ सकत थे, रूप को छोड़ो, रूप का मोच छोड़ो देखते देखते जिन्दगी बीत गई, रूप की बासना न मिटी खाते खाते बुढ़ा गए, स्वात की आ सकती न खतम होई संसार के प्राणी पदार्थों का संगम करते करते जिंदगी बीत गई तृष्णा बनी है भोगों से कभी त्रिप्त होती है त्याक से त्रिप्त होती है अंतर मुखो के देखिए सिमिट आईए जिछणा पूर अंतर मुखो जाएंगे परमानन्द ये बाहर सोच सोच करके कलेश है सोचना वंद हो अंतर मुखो जाएंगे परमानन्द आउगट चले सो नगरी पहुँचे बाट चले सो लूटे अपरचित कल्यान पत अपरचित है कठिल लगता है क्योंकि इसमें सैयम और त्याक की जरूरत है परंद इसी पत में चल करके नगरी में पहुँचोगे माज मजरिया बसे सुजाने जनुवें हैं सो थीरा हो निर्भेव है ताँ गुर की नगरिया सुक्सोईदास कभी रहो जो माज मजरिया में बसना जानेगा वो आदमी स्थित पाएगा माज मजरिया अपने आप में निर्भेव है ताँ गुर की नगरिया सुक्सोईदास कभी रहो सादक निर्भेव हो करके गुरू के नगर में सुक्स सोता है एक गुर का नगर सत्संग है और दूसरा गुर का नगर आतमी स्थित है सत्संग में निवास करके सादक आनन नमय रहता है और उस सत्संग के परणाम में जब वो अंतरमुक हो जाता है और अपने आप में स्थित हो जाता है फिर तो वो ही असली गुर नगर है उस गुर की नगरी में आउघट चलने वाला पहुँचता है आउघट चले सो नगरी पहुँचे कठन रास्ता में चलेगा वो नगरी पहुँचेगा त्याग कठन रास्ता लगता है कि त्याग सरल है त्याग से सब उपद्रों खतम है लेकिन आदत है भोग की तो लगताब हो गही सरल है आउगट चले सो नगरी पहुंचे बाट चले सो लूटे सुपर्चित विसे बास्नाओं के पत्मे फिर चलोगे तो लूटोगे एक जेवडी सब लप्टाने के बाद है के छूटे साहिब कहाते एक ही जेवडी में जेवडी में रस्सी में सब बदें कौन बदा कौन छूटा सब तो बदें एक जेवडी सब लप्टाने वो कौन सी जेवडी है जेवडी नाम जेवडी जेवडी रस्सी वो है त्रिशना की एशना की पुत्त अईशना बित्त अईशना लोक अईशना इन तीन अईशनाओं की समवेत बटी हुई रस्षी है पुत्त अईशना पुत्त की इच्छा होना हमें पुत्त मिल जाए पुत्त मिला तब बित्त अईशना क्योंकि पुत्त को संपन्न करने के लिए धन चाहिए पुत्त और वित्त की इशना के बाद तब लोक अईशना लोक हमें जाने हमारा पुत्त आगे नाम चलाए या और भी पद परतिष्ठा पुजता गुरुआई महंति मठादी सो करके अपना नाम फैलाने की इच्छा ये सब जीवडी में बद जाना है एक जीवडी सब लप्टाने के बादे के चूटे एशना की जीवडी में सब बदे है साहिब ने बीजक में कहा है बेली एक त्रिभून लप्टानी बादे ते चूटे नहीं ग्यानी काई कभी रमजात पुकारा पंडित होय सुले बिचारा बेली एक त्रिभून लप्टानी एक बेली है लता है जो त्रिभून में लिप्टी त्रिभून का लाक्षणी करते पूरा संसार वेदो में भूर वश्व एतीन आता है गैत्री में उसको कहा जाता है शुद्ध गैत्री में तो नहीं कहा जाता है उसमें पीछे अज़े से ओम भूर भूह स्वा लगाया गया भूर भूह स्वा भूर का मतलब भू पृत्वी भूह का मतलब अंतरिक्ष स्वा का मतलब चमकता हुआ मंडल भू ये पृत्वी है भूह इसके ऊपर आकाश है और स्वा जो स्वनिम चमकता हुआ तारा मंडल है यह तीन लोग के कलपना की गई तीन लोग का लाक्षनी करते त्रिभधन का लाक्षनी करते पूरा आसंसार और उसको और यहाँ के प्रिशंग अनुसार कहा जाए तो त्रिगुणी जीव सत रज्तम यह तीन संसकारों से आवेश्टित मनुष्य प्रानी के हिर्दय में एक लता लिप्टी है वो एशना और तिशना की बेल एक त्रिभुवन लिप्टानी त्रिभुवन में सब के मनों में एक बेल लिप्टी हुई है वो है तिशना की बांदे ते छूटे नहीं ग्यानी उसमें बदे हैं ग्यानी भी नहीं छुट रहे हैं बड़ा ग्यान जाडते हैं लिखते हैं पढ़ते हैं बोलते हैं लेकिन छुटे नहीं हैं कहा है कभीर हम जात पुकारा साहिब कहते हैं हम पुकारे जा रहे हैं पंडित होए सुले विचारा इसमें जो पंडित होगा विचार लेगा पंडित का मतलब है जिसकी बुद्धी सत्यासत विवेकनी हो सत्यासत विवेकनी बुद्धी पंडा सत्यासत विवेकनी बुद्धी पंडा होती यसे बुद्धी पंडा सब पंडित हो जिसकी बुद्धी पंडा होती है वो पंडित होता है यहां पाणे तिवारी की बात नहीं है पंडित का आर्थ पंडित का आर्थ है विवेकी पंडित होए सुले विचारा बादे ते छूटे नहीं ग्यानी यहां ग्यानी का आर्थ है वाचिक ग्यानी सास्त्री ज्यानी बहुत धिक ज्यानी और ज्यानी का असली अर्थे निर्मोही यह कई बार आप सिका करता हूँ कि दुनिया में एक विक्त ऐसा नहीं है जो सर्वता ज्यानी हो और सर्वता अज्यानी हो हर विक्त कुछ जानता है इसलिए कोई अज्ञानी नहीं और हर वेक्त बहुत कुछ नहीं जानता इसलिए अज्ञानी है एक बड़ा इंजीनियर भी साइकिल का पंचर बनाना नहीं जानता तो उसके लिए उज्ञानी है लेकिन साइकिल का पंचर बनाने वाला पंचर की विशे में तो ग्यानी है इसलिए लौकिक द्रिष्टी में सभी ग्यानी एक ग्यानी है आध्यात्मिक द्रिष्टी से अग्यानी उसे कहते हैं जो मोह ग्रस्त है ग्यानी उसे कहते हैं जो निर्मो हो गया तो ग्यानी का दोर था निर्मो लेकिन यहां ग्यानिकारत है सास्त्रों का ग्यानि बादे थे छूटे नहीं ग्यानि तो एक जीवडी सब लप्ताने के बादे के छूटे एक तिर्शना की जीवडी में सब बदे हैं और उसमें कौन बदा कौन चूटा क्या कहा जाए जो तृष्णा को काट दे वो मुक्त होता है हर जगा तृष्णा करके अपनी जगा बनाती है हर अस्थान पर खाने में, पीने में, कपड़े में, लत्ते में, रुपे में, पैसे में, मान बढ़ाई में, चेला बनाने में चेला बनाने कामों जिनको होता है जिस गाउं में गए चेला कोई नहीं बना तो सोचते हैं कि आना बेकार हो गया ऐसे ऐसे गुरु होते हैं भोजन बना लेते हैं तब कहते हैं भाई अब चेला बनो तो भोजन करेंगे तो नहीं नहीं करेंगे अब ग्रहपत सोचता भाई ये तो ठीक नहीं है महराज भोजन कीजिए जब बनना होगा बन जाएंगे भाई हम भोजन नहीं करेंगे जब तो तुन्चेला नहीं बनोगे अब बिबेकी होगा तो कहेगा महराज ठीक है न भोजन करो सादू को भोजन न करना अच्छा ही है कभी न करें अच्छा उपवास है वो नहीं बनेगा लेकिन बिचारा सब बिबेकी तो होते नहीं भाउक होते रहे महराज भोजन नहीं करेंगे पाप पड़े अच्छा महराज दैदो मंत्र ये कोई मतलब हुआ शिष गुरू के पीछे लगे गुरू सिष के पीछे न लगे चेला बनाने की तृष्णा होती है तो चेला कोई नहीं बना तो आने बेकार है जीवने बेकार है हर जगा तृष्णा अपना काम करती सारी तृष्णाओं के कट जाने पर शांत मिलती हर प्रकार के तृषणा के जाल को काट देना एक जेविडी सब लप्टाने के बाद है के चूटे मंदिर पैस चहूदिस भीग गए बाहर रहे तो सुखा अगर मंदिर में घर में घुसोगे तो सब तरफ से भीग जाओगे बाहर रहोगे तो सुखा रहोगे साहब की सुच भी कैसी थी वो कैसे प्रगलब थे कैसे सोच लेते थे मंदर मोह का मंदर है मानिताओं का मंदर है मंदर तो है नेह का मत कोई पैठो धाय जो कोई पैठे धाय के बिन सिरसेती जाय ये बीज़क किसा के मंदर तो है नेह का मोह का मंदर है मत कोई पैठो दा इसमें कोई दौड करके मत गुसो और जो घुसेगा बिन सिर सेती जाए बिना सिर के सेत मेत में जाएगा सिर कटवा देगा मंदर पैस 24 भीग गए अगर मंदर में घुसोगे तो उसके सब दिशाओं में तुम भीगोगे जहें जहें दौड करके जाओ वहीं भीगोगे सारा मकान तो चू रहा है जिस मोह के मंदर में घुसे हो सब तरब से चू रहा है सारी इंद्रियों में तो छेद है कहीं सैयम नहीं है कैसी कल्यान होगे बाहर रहे तो सूखा अगर मंदर से बाहर होगे तो सुखा रहोगे भीगोगे नहीं मानिताओं के मों के मंदर से अलग हो जाओगे तो विकार सब सुख जाएंगे ये मनो विकार ही तो भवबंदन है जैनो और बोद्धों की भासा में आस्रव ही भवबंदन है आश्रो भो हे तुस्यात, आश्रो भो हे तुस्यात, संबरो मोग्छिकारणम, यतीर मुरह्ष्टो मुष्टिर अन्यदस्या प्रपंचनम, ये जैन दर्सन की व्याक्या है आश्रो भो हे तुस्यात, आश्रो भो है, आश्रो नाम जर्ना, मनों विकारों का जो प्रवाह है, ये ही संसार सागर है मन में जो मलिंता, बहराई, काम, क्रोध, लोग, मों, चिंता, शोक, विकलता, उद्वेग, अशांत, ये ही भो सागर है आश्रो भो हे तुस्यात, संबरो मोग्छिकारणम, इनका संबर हो जाना, रुख जाना, सुख जाना, मोग्छिका कारण ये ही अरहत का उपदेश है, अरहत सब्द वेद में भी आया अरहंद अरहत सब्द ब्राम्मण में भी आया, पूज के लिए अरह, पूज अरहत पूज, अरह पूज, पूजना, सतकार करना तो अरहत कहते हैं पूज को, अरहत कहते हैं जो अरी का हतन कर दे दुसरी भाषा में, दुसरे अर्थ में, अरी है कामकरोद लोगमो, उसका जो हतन कर दे वो अरहत है अरहत का ही उबदेश है, जीवन मुक्तों का यही उबदेश है कि मन के विकारों का प्रवाह भौसागर है, और मन के विकारों का प्रवाह सूख जाना मोग्चे और अन्य तो प्रपंचनम बिस्तार है, जो और सास्त्रों में लिखा गया है, उसका बिस्तार है, उसकी भी जरूरत है क्योंकि बिना बिस्तार से समझे समझाए, तत्विवेक नहीं होता है लेकिन मूल में कहा है तो मनोविकार भोसागर है मनोविकारों का सुख जाना उससे निविरते है बिख्षू विश्वास मापाद अपतव आसवक्खयम ये तथागत बुद्ध ने कहा बिख्षू विश्वास मापाद अई विख्षू निर्वान का विश्वास तब तक मत करो मोख्ष का विश्वास तब तक मत करो अपतव आसवक्खयम जब तक आसरों का च्छे अपराप्त है इनी जब तक वाशना की निवरत की इस्थित नहीं आई है जब तक मन की मलिंता समाप्त नहीं हुई है निर्वान की आशा मत करो अगर क्रोधित होते हो मोहित होते हो लोभित होते हो काम वाशना में बहते हो इरशा करते हो चिंता करते हो उद्वेगित हो तो विश्वास मापाद निर्वान कहा है विखो विश्वास मापाद अब पतो आसवक्खेम आस्रों छे अपराप्त होने तक निर्वान की आशा मत करो आस्रों का च्छे करो जो इंद्रियों में छेद है सब बाहरा है विक्रत हो बिलविला रहे हो समालो अपने को टंट घंट काम न करेगा नकरा बनाए राम न मिले हैं पुराणों में महाकाब्यों में अनेक संबरदायों की किताबों में जो सस्ते नुसके बाटे गए हैं उस चक्कर में पड़ोगे तो बीच में डूबोगे यह नाम लेलो पाप कट जाए यह बन्द पढ़ लो पाप कट जाये इस नदिम नहाओलो मुक्ति हो जाये यह सब जूठी बातों में मत पढ़ना नदिम नहा भी कोई मंद्र जपना भी कोई नाम जपना भी ए सब बुरा नहीं है लेकिन बंधन का कटना है मोह का कटना आसक्त का कटना मंदिर पैस चहूदिस भीग मोह के मंदर में वाशनाओं के मंदर में इंद्री विकारों के मंदर में पैट करके सब तरफ से भीगोगे बाहर रहे तो सूखा इससे बाहर हो जाओगे तो सूखा हो जाएगा ममता मोह छोड़ दोगे तो बिलकुल निर्विसे हो जाओगे दियासलाई सुखी है काड़ी सुखी है तो जरासा घिसो आग फक से जल जाएगे गीली में नहीं जलेगे मनंद्री जब विशेवासनाओं से सूख जाएंगे तब ग्यान परदीप तो होगा मंद्र पैस जब भी गए बाहर रहे सुखा सरिमारे सो सदास सुखारे अनमारे ते दूखा सरिमारे सरिमारे सरिनाम संपुर्ण जो संपुर्ण रूप से अपने को मार देगा वो सदा सुखी हो जाएगा अनमारे ते दूखा अपने को न मारेगा तो दुखी रहेगा दूसरेक न मारो अपने को मारो अगर कोई आपको मारे तो भी उसको न मारो इस साधना की बात है बेवहार वाली बात का अलग निर्डे करना जैसा उचित होगा करना कभी तो ऐसा भी कोई मारे तो न मारो बल हो तो उसको मारो लेकिन मारोगे तो जेल में जाओगे भी समझ लो तो जितना बन सके बचाओ लेकिन अगर साधना करना है तो मारा मारी से बिलकुल ही बचो कोई गाली दे गाली ना दो कोई मारे मारो ना सरि मारे सो सदा सुखारे संपुन रूप से जो अपने को मार देता है वो सदा सुखी हो जाता है संपुन रूप से अपने को मार देना क्या है अहंकार को गला देना घर में कोई गरहस्त घर में पहुंचा उसकी पतनी किसी कान बस उल्जी थी और कड़ा बोल दिया और पुरुष भी कड़ा बोल दिया तो दुख हो गया वो कड़ा बोला और पुरुषांद रहा बोला तो मीठा बोला सुख हो गया अपने को मार देना यही अगले आदमे ने कड़ा का हम चुप रहे और बोले तो मीठा बोले यह अपने को मार देना आइसका फल कितना बढ़िया यह एक अंश की बात हुई इसी प्रकार सब तरफ से जो अपने को मार देता है यानि सारी इंद्रियों को समेट लेता है वो सदा सुखी हो जाता है अनमारेते दूखा जो अपने को नहीं मारता है अपने को मारने मतलब अपनी मनिंद्रियों को अपने बस में करना अपनी अंगता ममता को मारना जो अपनी अंगता ममता को नहीं मारता है वो सदे वो दुखी रहता है अनमारे ते दूखा, शरिमारे सो सदा सुखारे अनमारे ते दूखा, इस पर जितना विचार किया जाए कम है, अपनी को मारो, अपनी को मारो, अपनी को मारो, मरो मरो हो गोरख मरण है मीठा जही मरने से जगडर है मेरे मना आनन कम मरी हों कप पाई हों पूरन परमानन जीवन में रहते रहते जो अपने को मार दिया अपनी अंता ममता को मार दिया शीतल हो गया निर्वान उसका हो गया मोख्छ हो गया कल्यान हो गया सरिमारे सो सदा सुखारे अनमारे ते दूखा जो अपने मनंद्रियों को नहीं मारा अपने अंकता ममता को नहीं मारा वो दुखी रहेगा बिन नैनन के सब जग देख है लोचन राते अंधा कहें कविर का समझ पड़ी है यह जग देखा धन्दा बिन नैनन के सब्जग देख है बिन नैनन का अर्थ है ये इंद्री और मन से उपर उठकर बिवेक की दृष्टी से बिवेकवान सारे संसार की इस्थित को देखते हैं सब कुछ निर्माण और च्छै के रूप में प्रवाहित है जिसको तथागत बुद्ध की भासा में कहें तो उदे और व्ये उदे हो रहा है वे हो रहा है निर्माण हो रहा है विनास हो रहा है विवेक की दृष्टी से देखने वाला सब कुछ को चणचण उत्पत दृष्ट सारा दृष्ट चणचण उत्पन होता और लुप्त होता है बचपन के सारे दृष्ट से लुप्त हो गए मैं एक बार ननिहाल में गया था तो दीवाली थी तो दीपक जब साम होई ओँ दीपक जलाए तो मैं टाक में रहूँ कौन दीपक बुच्चता है बचपन में भी मेरा जगडालू आदत नहीं रहे आत्मा जपतनेंग नहीं थी कोई गलत काम करनें नहीं थी ये नहीं कि दीपक को बुझा कि उठा लाओ जो दीपक बुझे जट से उठा लाओं और उसको छिपा के रखो खोब दीपक बटोरा दरवाजे पर इटो का रोडा था उसी का धेर था उसी में जगा बना बना करके और खोब दीपक बटोरा आज भी याद होती है क्या उमर रही होगी मैं तो समझता था ख़जाना बेटोल लिया जब वहाँ से चला तब चाहा दीपक ले जाओं तो लोग हसने लगे इस सब बटोर करके कहा ले जाओं सब दीपक लोग छोडवा दिये वैसे चला है ननियाल से वो सब बाते याद करता हूँ अब वो सब लौट सकता है अब लौट आये तो कोई फाइदा है लड़क पने तो था क्या रहता है जितने लोग यहाँ बेटे हैं अपने पूर्व की घटित घटनाओं को याद करें उसमें क्या है कुछ दरा है सब भागा जा रहा है देखते देखते सब भागा जा रहा है आपका कुछ नहीं सुंसार में ज्ञान की परिपग कवस्था है मेरा कुछ नहीं है और कोई नहीं है और मैं किसी का नहीं हूँ ना मैं किसी का हूँ ना मेरा कोई है और ना मेरा कुछ है यही वास्त विक्ता क्या यह गूर्टत्त है हमारे गुर्देव के सरीड छूटे पांच बरस हो रहे हैं हो गए उनका कहां क्या है हमारे गुर्देव के गुर्देव बहुत पहले सरीड छोड़ दिये और भी महापुरुस पिता पितामा दादा बाबा आओ पर पाजा जिनके अब हुई बाड़े हो हम लोग के क्या रहेगा बिन नयनन के सब जग देख है बिवेक वान ये इंद्री और मन को जीत कर बिवेक की दृष्टी से सारे जगत को आगमा पाई की रूप में देखते हैं सब कुछ उदे बे हो रहा, सब कुछ बन और बिगड रहा, कुछ हमारे हाथ में नहीं लोचन रहते अंधा लेकिन संसार के लोग तो लोचन रहते अंधा आँखे हैं लेकिन देख नहीं पाते हैं तनिक तनिक बात Bennett कुल करके लड़ रहें चकड रहें मार काट कर रहें लूट फूक रहें दोसरे कि हग दबा रहें और अपने हग छोड करके जाने वाले अभो दोसरे कि हग दबा रहें कहाएं कवीर कुछ समझ परी है यह जग देखा धंदा साहब कहते हैं जगत के धंदे को देख करके कुछ-कुछ समझ में बात आई यह बिनमरता की भासा है कहाएं कवीर कुछ समझ परी है यह जग देखा धंदा मुझे भी कुछ समझ में आई कैसे आई बात ये जगत के धंधा को देखा तो मेरी बुद्ध में भी बात समझ में आई कि कुछ अपने हाथ में है नहीं अवदू ऐसा ग्यान बिचार भेरे चड़े ते अद्दर डूबे निराध हारवे पार औगट चले सो नगरी पहुँचे बाट चले सो लूटे एक जेवरी सब लिपटाने के बादे के चूटे मंदिर पैस चौँदिस भीगए बाहर रहे ते सूखा सरिमारे ते सदा सुखारे अनमारे ते दूखा बिन नैनन की सब जग देखे लोचन रहते अंधा कहें कबीर का समझ परी है यह जग देखा धंदा जिनको घूमना हो पांच मिनट के लिए घूमाए